नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय जिनेंद्र। स्वागत है आप सभी का न्यू इंडिया के मोस्ट डिजायरेबल, डिमांडिंग और यूनिक एजुकेशन प्लेटफॉर्म Gradeup पर। मैं हूं आपका अपना गाइड, मेंटोर, पथ प्रदर्शक मोहम्मद जावेद और आप और मैं मिलकर पढ़ते हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स, जो कि सिर्फ आंसर कंटेंट नहीं करता, वो उसके साथ कंटेंट करते हैं माइंड मैप्स और ट्रिक्स उन्हें याद करने के लिए, जो कि निश्चित रूप से आप लोगों को जो है काफ़ी हेल्प कर रहा होगा ना। तो इसी तरह आप हमारे साथ बने रहिए और आज का ये सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर ना वो टॉपिक्स भी क्वेश्चंस आएंगे जो कि हम शायद 2019 वाले पेपर में कवर अप कर चुके हैं। तो मैंने आपको बताया था ना कि ट्रिक्स कितनी हेल्प करेगी। अगर आपने पूरे इससे पहले के 9 पार्ट्स देखे हैं तो उन क्वेश्चंस के आंसर आप बिल्कुल कर पाएंगे, भले आपको पहले चाहे वो याद थे चाहे वो आपको याद नहीं थे। इसलिए ये लेसन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। मुझे ये भी पता चलेगा कि आप लोग जो है किस तरह से पढ़ रहे हैं ना, मेरा जो ये ट्रिक्स है, माइंड मैप्स है या तो पढ़ाने का तरीका है, वो आपको हेल्प कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो आज का ये सेशन ना दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मुझे पता चलेगा कि आप लोग पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं। विकास जी, प्रिंसी जी, रोहित जी, Kanhaiya ji, Pooja ji, very very good morning to all of you. Radhe Radhe Princy ji, आपको बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो सेशन के साथ देखो बने रहिए अंत तक। अगर आप लोगों को आपका ये mppsc का एग्ज़ाम, चाहे वो mppsc हो चाहे वो स्टेट पीएससी, आप कोई अदर स्टेट की तैयारी कर रहे हो, आपको फैक्ट याद करने ही करने पड़ेंगे और उन फैक्ट को याद करने की ट्रिक्स जो है मैं आपको बताता हूँ। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करने पड़े फैक्ट्स को याद करने के लिए, तो प्लीज़ अंत तक बने रहो। और जितने लोग मेरे साथ पहले से जुड़ चुके हैं, आज उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है ये, है ना। मुझे भी पता चलेगा कि आप लोग पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं, तो प्लीज़ अंत तक बने रहना और देखते हैं कि आप जो है इसमें कैसा परफॉर्म करते हैं। इस बार जो है ये हम दोनों की परीक्षा है। Jaya ji very very good morning, Arvind ji very very good morning, आप सभी का स्वागत है। Suhani ji very good morning, है ना। चलिए फिर हम इसको शुरुआत करते हैं। मेरे बारे में और भी आप लोग कई वक्त से अब तक जान चुके होंगे, तो बार बार हम आपको क्या ही बताएं, ठीक है ना। अब तो आप अच्छे से पहचानते हैं कि है ना मैं आपको क्या पढ़ाता हूँ, कैसे पढ़ाता हूँ, और जो भी बैकग्राउंड है वो पूरा पार्ट हम कवर अप कर चुके हैं। तो इस पे हम हमारा जो है ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे। आपका एग्ज़ाम का आपको जो है ओवरव्यू पता होना चाहिए कि हाँ भाई कितने डेज जो हैं आपके बचे हैं, ये माइंड आप में दिमाग में बैठा लो जी ना। Naresh ji very good morning, Anjali ji very very good morning. सभी का एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का, और अंत तक बने रहना है हमें, ठीक है ना। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सेशन शेयर कर दो फटाफट से, ठीक है ना। यूट्यूब पे जितने भी लोग देख रहे हैं फटाफट से जो है लाइक कर दो, कमेंट कर दो, कमेंट करके बताया करो सेशन कैसा लगा। देखो है ना, मुझे फिर जब तक पता नहीं चलता कि हाँ आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, तब तक मैं और इम्प्रूव नहीं कर सकता उसके अंदर, ठीक है ना। हाँ, अगर अच्छा भी लग रहा है तो मुझे बताया करो, कुछ और ऐड करना है तब भी बताया करो ना। फटाफट दोस्तों के साथ शेयर कर दो इसको, और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है आपको, ताकि टाइमली नोटिफिकेशन मिले, क्योंकि मेरे कई स्टूडेंट्स जो है बिल्कुल टाइम पे जो आके जो है हमारे साथ जुड़ते हैं। तो इस तरह से जो है सभी के जो है नोटिफिकेशन टाइम पे आए, ये बहुत ज़रूरी है। तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। Noori ji very very good morning to all of you. चलिए पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। Which state of the India has border with the three countries namely Nepal, Bhutan and China? Bharat के किस राज्य की जो सीमा है वो नेपाल, भूटान और चीन तीन देशों से मिलती है? तीन देशों से मिलती है, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। फटाफट से जल्दी जल्दी आंसर दो सभी लोग, जल्दी जल्दी आंसर चाहिए मुझे, है ना। आप लोगों को मैं प्रीवियस लेक्चर में ये तो याद करा चुका हूँ कि भारत से जो है कितने देश जो है सीमा टच करते हैं, और उसको याद करने की ट्रिक भी बता चुका हूँ मैं आपको, ठीक है ना। अगर नहीं याद है तो प्लीज़ उसको कवर अप कर लेना। आज मैं आपको ये बता दूंगा इसके साथ ही कि जितने देश टच कर रहे हैं भारत की सीमा को, वो कौन कौन से राज्य के साथ सीमा बनाते हैं, ये भी मैं आपको याद करा दूंगा। तो फैक्ट रट्टा मारने की जरूरत नहीं, आंसर आ रहे हैं। पूजा जी बता रही है डी, स्नेहा जी बता रही है डी, अरविंद जी ए, रोहित कुमार जी बता रहे हैं हमारे डी, विकास जी ए, अच्छा विकास जी ने उसको करेक्ट कर दिया है डी, कन्हैया जी ए, सुहानी जी ने बताया है सिक्किम, अंजलि जी ने बताया है सिक्किम। चलिए चलिए आंसर्स आ रहे हैं तो अच्छा है, बिल्कुल एकदम सही है, आप लोग पढ़ रहे हैं, इतना फैक्ट आपको याद है। जया पाटिल जी ने बताया है डी, नूरी जी का आंसर है बी, नरेश जी बता रहे हैं डी। चलिए इसका राइट आंसर जो है आपका वो सिक्किम ही है, ठीक है ना। तो अब थोड़ा सा हम जो है देख लेते हैं, जिसको कोई फैक्ट में प्रॉब्लम थी ना इससे पहले का, वो हम कवर अप कर लेते हैं कि हाँ भैया अब आपको इसके बाद याद रहेगा हमेशा के लिए कि कौन कौन से जो है राज्य टच करते हैं किस पर्टिकुलर देश को। चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम बांग्लादेश से, है ना। ये ना लाइंस देख रहे हो ना, ये लाइंस के थ्रू आप डिफ्रेंशिएट कर पाओगे, है ना। तो मैं आपको ये बताता रहूंगा कि कौन सा पर्टिकुलर राज्य जो है किससे है। पहले बात कर लेते हैं एक छोटी सी ट्रिक की, हालांकि इसके लिए दो ट्रिक है मेरे पास, लेकिन पहले हम जो एक आसान सी ट्रिक ले लेते हैं, है ना। दो ट्रिक है इसको याद करने की मेरे पास। टाइम कैसा होता है, एम होता है एक तो टाइम कैसा होता है एम में होता है, और दूसरा किस में होता है पीएम में। एक और ट्रिक है बट उसमें नहीं जाएंगे, वो थोड़ा लेंथी हो जाएगा, ये शॉर्ट सी ट्रिक है, ठीक है ना। टाइम एम पीएम इतना सा है, बांग्लादेश के लिए बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है ना। अच्छे से देखना है और मैं जो बता रहा हूँ उस पर ध्यान देना है। इस टाइम एम पीएम के अंदर ये जो TI है ये किसे बताएगा, त्रिपुरा को बताएगा।
किसे बताएगा? TI Tripura को बताएगा। हिंदी में बोले तो ये आपका जो है त्रिपुरा हो जाएगा, हिंदी में लिखना है किसी को तो। अब बात करते हैं सर ये मैप में कहाँ है त्रिपुरा, ये अच्छे से याद रखना है ना कि मैप में त्रिपुरा आपको जो है कहाँ मिलेगा। तो ये जो बांग्लादेश का हिस्सा है ना ये पूरा, ये तो वेस्ट बंगाल हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, ये पूरा बांग्लादेश हो गया। इसके यहाँ पे देखो मैं ब्राउन कलर कर देता हूँ, ब्राउन लाइन दिख रही है ना, ब्राउन लाइन जहाँ लगी हुई है आपको ध्यान से देखो, ब्राउन कलर की लाइन है ना। ये जो ब्राउन कलर की लाइन हो रखी है ये हिस्सा जो है आपका क्या है, त्रिपुरा है। क्लियर है। उसके बाद देखो टाइम का तो ये पार्ट पूरा कंप्लीट हो गया। उसके बाद AM का जो ए है ना, ये किसे बता रहा है, असम को बता रहा है। किसे बता रहा है? ए का, AM का ये ए, AM का ए जो है असम को बता रहा है। असम की बात करें तो ये देखो ये जो स्काई ब्लू कलर का लाइन है ना, दो जगह पे स्काई ब्लू कलर का लाइन है, ये डिनोट कर रहा है कि बांग्लादेश जो है असम को दो बार टच करता है। ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा राज्य जो है बांग्लादेश के साथ जो है दो बार सीमा बनाता है, दो जगह सीमा बनाता है। तो ये जो कलर है आपका ये कौन सा हो गया, ये पूरा का पूरा ये असम का पार्ट हो गया। उसके बाद आपका ये जो AM में जो M है ना, ये वाला जो पार्ट है M, ये किसको बता रहा है, मिजोरम को बता रहा है। किसको बता रहा है, मिजोरम को बता रहा है। ये आपको अच्छे से याद हो जाना चाहिए। अब मिजोरम इसमें अगर बात करें कि सर यहाँ पे मिजोरम कहाँ है जल्दी से, तो फिर हम देखो यहाँ पे आप ध्यान से लाइन देखो, इस येलो कलर की लाइन को देखो, ये येलो कलर की लाइन जो आ रही है यहाँ पे, ठीक है ना, ये जो आ रहा है ना ये पूरा पार्ट, ये आपका मिजोरम हो गया। मैप में भी बता रहा हूँ कहाँ है और ट्रिक के थ्रू भी बता रहा हूँ कि आपको जो है किस तरह से याद करना है। मैप में मार्किंग आ जाए तो गलत मत कर देना, कई बार जो है एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन आ जाता है वो मैप में मार्किंग से आ जाता है। उसके बाद ये जो पी है ये किसको बता रहा है, पश्चिम बंगाल को बता रहा है ना। ये किसको बता रहा है हमारे, पश्चिम बंगाल को। ये अच्छे से याद कर लो, पश्चिम बंगाल है ना, कहाँ है ये देखो, ये जो डार्क ब्राउन कलर की लाइन जो दिख रही है ना, डार्क ब्राउनिश कलर की लाइन जो आप देख पा रहे हो यहाँ पे, ये डार्क ब्राउनिश कलर का जो ये पार्ट है ये पूरा क्या है, पश्चिम बंगाल का पार्ट है, ठीक है ना। और एंड में क्या बच गया हमारा, ये एम, और ये लास्ट टाइम किसको बता रहा है, ये लास्ट टाइम बता रहा है मेघालय को, ठीक है ना। किसको बता रहा है, मेघालय को। और मेघालय का पार्ट अगर आप मैप में देखोगे तो ग्रीनिश कलर से जो शो कर रहा है ना, वही जो है आपका, एक मिनट ये चेंज हो गया इससे, ये जो ग्रीनिश कलर का पार्ट आपको शो हो रहा है ना, यही है आपका क्या यहाँ पे मेघालय, ठीक है ना। इसको कलर हम सेलेक्ट कर लेते हैं। चलिए ये पार्ट आपका क्लियर हो गया ऐसे। तो मैप के थ्रू भी पता चल गया। और ट्रिक क्या है, टाइम AM PM, ठीक है ना। टी से बन जाएगा त्रिपुरा, फिर AM के ए से आसाम, एम से बन जाएगा मिजोरम, फिर पी से पश्चिम बंगाल और एम से मेघालय। क्लियर है। अब देखते हैं नेक्स्ट, ठीक है ना। जल्दी जल्दी देखो सेशन शेयर कर दो, और इसमें मैं क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछने वाला हूँ ताकि मुझे भी पता चले कि आप लोग जो है किस तरह से पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट नंबर आता है चाइना के साथ में। तो देखो चाइना के साथ में बन रहा है, ये एकदम बिल्कुल सही है। मैं इसका लिए पहले एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा आप लोगों से। ये जो आप पार्ट देख रहे हो ना यहाँ पे, ठीक है, ये यहाँ पे ये जो पूरा पार्ट है, ठीक है ना, ये कौन सा हिस्सा है, ये जो पूरा पार्ट है आपका, इसको आप क्या बोलोगे, जल्दी बताओ मुझे, देखते हैं कितना याद है। ये जो हिस्सा आप देख रहे हो, ठीक है ना, यहाँ पे मैं एक लाइनिंग कर देता हूँ, ठीक है ना, ये हिस्सा कौन सा है, ये वाला, जल्दी बताओ फटाफट से। हाँ ये इतना नहीं पूछ रहा हूँ, सिर्फ ये नहीं पूछ रहा हूँ, पूरा बताओ पूरा। ये जो ग्रीन लाइन करी है ना मैंने, इसके राइट हैंड साइड में। वेरी गुड मॉर्निंग सेना परवीन जी, जल्दी बताओ क्या है ये। लद्दाख, बिल्कुल ठीक है ना, क्योंकि आपको पता है कि जो है अब जो है जम्मू कश्मीर के हमने दो हिस्से कर दिए, तो ये जो मैप है ना, ये मैप पुराना था, तो इसके अंदर हम जो है इसको इस तरह से कर देते हैं, जो एट प्रेजेंट पोजीशन, ये जम्मू कश्मीर हो गया, ये लद्दाख हो गया। तो एग्जाम में क्या है ना, क्वेश्चन जब आपका बन जाता है कई बार कि जो है ये पर्टिकुलर पार्ट किससे बिलोंग करता है, या फिर है ना जम्मू कश्मीर को टच करता है नहीं करता, और पुरानी बुक्स हम जो है पढ़ रहे होंगे अगर, तो फिर गलती कर दोगे क्योंकि जम्मू कश्मीर को तो अब जो है टच करता ही नहीं है चाइना। तो फिर जो है हमारा यहाँ पे जो है अगर याद करने के बाद बात करें कि सर इससे याद कैसे करेंगे, तो याद करने का बहुत आसान सा तरीका है। हम इसको लिखेंगे इस तरह से कि लद्दाख का सिपाही, हाँ, लद्दाख का सिपाही नाम है इसका अरुण। लद्दाख का एक सिपाही है, इसका नाम क्या है, अरुण है। और वो कहाँ चला गया, वो हिमालय पे उतरा, वो बंजी जंपिंग की उसने, एरोप्लेन से उसने जंप मारा, ठीक है ना, और वो कहाँ उतरा, हिमालय पे उतरा। अभी न्यूज़ में भी था ना, एक पर्टिकुलर पर्सन ने बंजी जंपिंग किया था, है ना, आर्मी का, और उसने जो है हिमालय पे उतरा था वो। तो उस तरह से इसको याद कर सकते हैं कि लद्दाख का सिपाही है एक अरुण, जो कि हिमालय पे उतरा। अब देखो इससे क्या हो जाएगा, लद्दाख से डायरेक्टली नाम हो रहा है लद्दाख हमारा, ठीक है ना। फिर इसके बाद जो ये सी आ रहा है, इस सी से क्या याद हो जाएगा आपको, सिक्किम, ठीक है ना, ये सी से याद हो जाएगा सिक्किम। ये जो पार्ट देख रहे हो ना यहाँ पे, ये आपका पार्ट जो है किसका है, सिक्किम का है। अरुणाचल, अरुण से क्या हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश। ये जो पूरा पार्ट है आपका यहाँ पे, ये अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। फिर हिमालय का जो पार्ट है, इससे आपका क्या याद हो जाएगा आपको, हिमाचल प्रदेश आपको जो है अच्छे से याद हो जाएगा। और हिमाचल प्रदेश कहाँ है, ये रहा हिमाचल प्रदेश, ठीक है ना। और उत्तरा से उत्तराखंड, ये रहा उत्तराखंड, क्लियर है ना। तो लद्दाख का जो सिपाही है वो हिमालय पर उतरा से आपको चीन के साथ बनने वाली सीमाएं भी याद हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट चलते हैं आगे। नेक्स्ट नंबर है किसका, पाकिस्तान का। तो अब याद कर लेते हैं कि भैया पाकिस्तान के साथ जो है कौन कौन से देश सीमा बना रहे हैं, इसका भी हमें जो है थोड़ा आइडिया होना चाहिए, ठीक है ना। तो फिर से वही चीज़, ये एट प्रेजेंट की पोजीशन है हमारी, ठीक है ना। तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों हो गए। प्रीवियस बुक सिर्फ और सिर्फ जम्मू कश्मीर की बात करती है, तो उसको अपने आप को अपडेट कर लेना। इसको याद करने की ट्रिक, पंडित गुजरा लद्दाख से, पंडित गुजरा लद्दाख से, इस तरह से याद कर सकते हैं। पंडित को हम शॉर्ट फॉर्म में इस तरह से लिखते हैं ना, कई बार देखा होगा, जैसे पंडित जवाहरलाल नेहरू के आगे जो पंडित वर्ड है उसको हम इस तरह से डिनोट करते हैं, तो इससे आपको क्या याद हो जाएगा, पंडित गुजरा लद्दाख से। तो पंडित से क्या बन जाएगा, पंजाब। कहाँ है, ये रहा। गुजरा का ये जो पार्ट है इससे क्या बन जाएगा, इसमें यहाँ लिख देता हूँ ना, पंडित से क्या बन जाएगा, पंजाब बन जाएगा, ठीक है ना। गुजरा से क्या बन जाएगा, गुजरात, याद हो रहा है ना, गुजरात याद हो जाएगा यहाँ से, है ना। गुजरात कहाँ है, ये मैप में थोड़ा नीचे की तरफ चला गया, कट पार्ट हो गया, ये पूरा पार्ट आपका गुजरात का हो जाएगा। र से क्या बन जाएगा, राजस्थान। र से क्या बन जाएगा, राजस्थान। और राजस्थान में आपको जो है कहाँ मिल जाएगा, राजस्थान का ये जो पूरा पार्ट है ये राजस्थान का पार्ट हो जाएगा। और लद्दाख से तो लद्दाख याद हो ही जाएगा हमें। क्लियर है, समझ में आ रहा है? अंकेश जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। हाँ, समझ में आ रहा है ना सबको, क्लियर है, ठीक है। तिब्बत तो फिर तिब्बत इंडिया का राज्य थोड़ी है, हम तो वो पार्ट याद कर रहे हैं, इंडिया के राज्य जो है वो किस किस देश के साथ जो है सीमा बनाते हैं। नूरी जी, तिब्बत इंडिया का राज्य नहीं है, इंडिया का पार्ट में नहीं आएगा ना, इसीलिए, ठीक है ना। चलिए अब नेक्स्ट नंबर देखते हैं कौन से राज्य का आता है। नेक्स्ट नंबर आता है नेपाल का, कि भाई नेपाल के साथ जो है कितने पर्टिकुलर राज्य जो है वो सीमा बना रहे हैं, इसको याद कर लेते हैं हम अच्छे से। तो चलिए फिर इसको देख लेते हैं एक बार। इसको एक सिंगल वर्ड से जो है याद कर सकते हैं, सुबू, है ना, सिंगल वर्ड से याद कर सकते हैं, किसी का नाम है सुबू, है ना। तो ये जो पहला पार्ट है आपका एस, इससे क्या बन जाएगा, सिक्किम, सिक्किम जो कि कहाँ है, ये रहा आपका, ठीक है ना। उसके बाद आपका जो ये यू है, इस यू से हम याद कर सकते हैं उत्तर प्रदेश, यानी कि यूपी, ठीक है ना। यूपी कहाँ है, ये पर्टिकुलर पार्ट आपका, ठीक है ना। उसके बाद बी आता है, बी से बन जाएगा आपका बिहार, ठीक है ना। और जो दूसरा बी आ रहा है उसके हम बंगाल बना लेंगे, बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल, ठीक है ना। तो बिहार ये रहा, और उसके पास देखो ये छोटा सा हिस्सा जो है टच हो रहा है ना, ये पर्टिकुलर पार्ट इस तरह से, ठीक है ना, ये छोटा सा हिस्सा जो यहाँ से जा रहा है, ये देखो ब्लू लाइन दिख रही है ना, ये वाली लाइन, ये भी तो क्या है, जम्मू का ये है ना, इसका पश्चिम बंगाल का ही तो पार्ट है, ये पूरा का पूरा पार्ट, तो इससे भी टच हो रहा है। और एंड में बच जाता है आपका छोटा सा हिस्सा जो कि है क्या, उत्तराखंड, यहाँ लिख देते हैं इसको उत्तराखंड, ठीक है ना। तो एक वर्ड से जो है आपको याद हो जाएगा कि भैया कौन सा जो है स्टेट जो है सीमा बना रहे हैं किसके साथ, नेपाल के साथ। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट नंबर आता है हमारे पास किसका, म्यांमार का। अब देखो इसकी भी दो ट्रिक है, लेकिन एक पहले जो है आसान सी जो ट्रिक है उसको याद कर लेते हैं दो वर्ड्स की, अरुणा मामी, है ना, इसको भी याद कर सकते हो। दूसरी भी ट्रिक है बट वो अभी मुझे लगता है कि दो वर्ड से आपको अच्छे से याद हो जाएगा, तो फिर वो सेकंड ट्रिक की जरूरत नहीं पड़ती है। तो अरुणा से जो है आपका क्या हो जाएगा, अरु के हम बात करें, ये पहला वर्ड की बात करूँ अगर मैं आपको, तो यहाँ से तो आपको डायरेक्टली याद हो जाना चाहिए कि सर अरुणाचल प्रदेश, क्या याद हो जाना चाहिए आपको, अरुणाचल प्रदेश। मैप में देख सकते हो ब्राउन कलर की जो लाइन कर रखी है वो अरुणाचल प्रदेश है, ये वाला पार्ट है ना। उसके बाद जो है नेक्स्ट इसका जो नंबर आता है हमारा पास, वो किसका नंबर आता है, <coughs> सॉरी, नेक्स्ट जो हमारा नंबर आता है वो आता है नागालैंड का नंबर आता है। और नागालैंड हम बात करें तो ये जो ना है ना, इससे बन जाएगा आपका नागालैंड। अरुणा का पूरा अरुणाचल प्रदेश मत बना देना, नहीं तो फिर नागालैंड मिस कर जाओगे। और ये ऑरेंज लाइन जो देख रहे हो ना, ये ऑरेंज ऑरेंज लाइन, ये आपका नागालैंड है। उसके बाद माँ बसता है और मी बसता है, तो माँ से बन जाएगा आपका मणिपुर, है ना। क्या बन जाएगा? माँ से बन जाएगा आपका मणिपुर, और फिर मी से बन जाएगा आपका मिजोरम, ठीक है ना। याद हो जाएगा ना, अरुणा मामी दो वर्ड से याद हो जाएगा आपको। तो फिर कंटिन्यूसली चलो, तो ग्रीन लाइन बता रही है मणिपुर को, और उसके बाद जो लास्ट पार्ट है आपका ये स्काई ब्लू कलर का, ये बता रहा है किसको, मिजोरम को। क्लियर है सभी को, अच्छे से समझ में आ रहा है ना। चलिए अब लास्ट हमारा शायद एक ही पार्ट बचा है, वो है भूटान। भूटान को भी हम एक वर्ड से याद कर सकते हैं, जिस तरह से सुबू याद किया था वैसे भी एक बहुत से छोटे से वर्ड से हम इसको याद कर सकते हैं। साब, साब बोलते हैं ना किसी को साब, वैसे वाला साब है, ठीक है ना, नॉर्मल लैंग्वेज में। तो ये जो एस है आप देखो ब्राउनिश कलर की एक बहुत छोटी सी लाइन मैप में शो कर रही है, ठीक है ना। ये वाली पार्ट है, इधर इतना छोटा सा पार्ट, ये आपका सिक्किम हो गया। उसके बाद जो है ए से क्या बन जाएगा, एक आसाम, है ना, क्या बन जाएगा आसाम, जो कि आप ये देखो ये ऑरेंज कलर की जो लाइन बन रही है ना, ये आसाम वाला पार्ट आ गया। फिर दूसरे ए से क्या बन जाएगा, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। अगर आपको मैप में थोड़ा सा भी लोकेशन याद है ना तो आप इसको डबल ए समझ के कंफ्यूज मत होना, पता चला कि फिर ए से आप कोई और पहुंच गए। मैप में अगर रफली आइडिया है आपको कि ये पर्टिकुलर ना किस साइड में ये कंट्री एस्टेब्लिश है, तो आप इसको करेक्ट आंसर कर सकते हो। और लास्ट बच जाता है बी, वो क्या है, बंगाल, है ना, पश्चिम बंगाल। तो ये देखो ये मैंने यहाँ लाइन कर रखी है, ये स्काई ब्लू कलर की, ठीक है ना। तो ये पर्टिकुलर सात जो है वो राज्य है जो कि भारत, सात जो है देश है जो कि भारत के राज्यों के साथ सीमा बनाते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आपको जो है पूरा अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। किसी की तरह का आपको इसके अंदर जो है वो डाउट नहीं रहा होगा, उम्मीद है मुझे पूरी इसकी। Very very good morning Riya ji. Class जो है 10 बजे शुरू होती है, प्लीज़ ट्राई करिएगा कि आप जो है टाइम से आए, क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हम डिस्कस करते हैं, आपके जो फैक्ट्स है उसको याद करवा देते हैं बजाय आपको जो है बार बार रट्टा मारने के, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं, टेस्ट लेते हैं आपका इस चीज़ में आपको याद है या नहीं है, क्योंकि मैं आपको जो है चंबल नदी से रिलेटेड सारा पार्ट जो है पहले से बता चुका हूँ। तो फटाफट इसका आंसर कर दीजिए। Which one of the following river does not join Chambal river? निम्न में से कौन सी नदी चंबल नदी से नहीं मिलती है? सिपरा, काली सिंधी, बेतवा और पार्वती। इसका आंसर अगर किसी ने गलत किया, हालांकि मेरे सामने नहीं हो आप लोग, लेकिन ये पेन फेंक के मारूंगा मैं, क्योंकि मैं याद करा चुका हूँ आपको। यही पेन सिर पे आएगा आपकी, ताकि आपके दिमाग की जो है लाइट लगे और आपको याद आंसर याद आएगा हमने किस तरह से इसको याद किया था। आंसर आ रहे हैं, राजीव जी बता रहे हैं सी, विकास जी ने बताया है डी, सहदेव जी ने बताया है ए, दीपक जी ने बताया है सी, जया जी बता रही हैं सी। देखो मुझे ना बहुत तकलीफ होती है इस तरह से देखने के बाद कि मैं इतनी मेहनत करता हूँ, आपको याद करने के तरीके बताता हूँ और उसके बाद भी सबका आंसर जो स्टूडेंट्स मेरे साथ रेगुलर है उनके भी बराबर आंसर नहीं आ पाते। मैं नहीं कहता मुझे फीडबैक दो ना मत दो, कोई दिक्कत नहीं है, मेरा कुछ नहीं जाएगा ना फीडबैक नहीं दोगे तो। लेकिन जितनी मेहनत मैं आपका कर रहा हूँ, आपका सोचो आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, कौन सा एग्जाम की है, थोड़ी मेहनत करो। आपको पहले याद नहीं होते थे तो कोई बात नहीं, लेकिन ट्रिक बताने के बाद याद नहीं है तब समस्या है। लेक्चर पूरा नहीं देखोगे अगर बीच में चले जाओगे, कई सारे स्टूडेंट्स जो है बीच में चले जाते हैं कि छोड़ो कौन पढ़ेगा, अभी तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है। अरे भैया सिर्फ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर नहीं है ये, मैं सिर्फ आंसर नहीं बता रहा हूँ आपको, आपको साथ साथ में जो है मैं आपको उसको याद करने के तरीके तो सिखा रहा हूँ। उसके बाद भी आपको चीज़ें याद नहीं होगी तो बहुत गड़बड़ हो जाएगा। हाँ, याद करो, प्रीवियस पार्ट देखो, फिर बहुत बुरा लगता है कि है ना इस तरह से आंसर आता है। इसका राइट आंसर है बेतवा। गलत आंसर क्यों आ रहे हैं? आप तो कंटिन्यूसली मेरे साथ जुड़े हो ना, कई सारे स्टूडेंट्स जो नए हैं चलो समझ में आ गया उनको याद नहीं हो सकता, फैक्ट है। पुराने स्टूडेंट को तो याद होना चाहिए क्योंकि मैं याद करवा चुका हूँ, और जब मैं याद करवा चुका हूँ, ट्रिक के थ्रू याद करा चुका हूँ, रिवाइज करने के लिए माइंड मैप दे चुका हूँ इस टॉपिक के ऊपर, मैप पे समझा दिया है कि कहाँ कौन सी पोजीशन है, फिर भी आंसर नहीं है, बहुत बुरा लगता है। मत दो फीडबैक, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा फीडबैक से। आपको अच्छा लगेगा तब आप फीडबैक दो, लेकिन अगर आपको कोई समस्या लग रही है कि आंसर इसके अंदर ये समस्या है, मुझे बताओ तो सही कि आपको फिर भी याद क्यों नहीं हो पा रहा ट्रिक और माइंड मैप के बाद, है ना। अब पढ़ोगे नहीं तो फिर तो मैं कितनी ट्रिक बताऊं, क्या फायदा है। सिविल सर्विस को लेके अपना आपको जो है सीरियस तो करो, ये कुछ ही दिन बचे हैं, इसमें अपना आपको सीरियस कर लो, है ना, लाइफ सेट हो जाएगी आपकी। आपकी सारी समस्या का हल मैं कर रहा हूँ, लेकिन आपको मेरा साथ देना पड़ेगा। वह तो आंसर है, एक बार रिपीट कर देता हूँ चलो मैं फटाफट से कि जो है इसके बारे में कुछ फैक्ट्स जो हमारे पास है, जो हमने पहले भी डिस्कस किए हैं, उसको मैं रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसका उद्गम स्थल कहाँ है। ये देखो यहाँ से स्टार्टिंग होती है, है ना। ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ये कहाँ है, एमपी में है। एमपी का एक जगह है महू, ठीक है ना, वहाँ से इसका जो है उद्गम स्थल होता है। और अगर हम पहाड़ियों की बेसिस की बात करें, ज्योग्राफिकल बेसिस की बात करें, तो जनापाव की पहाड़ियाँ जो कि कहाँ है, विंध्याचल जो हमारा पर्वत श्रेणी है या फिर विंध्याचल जो रेंज है मध्य प्रदेश में, है ना, जनापाव की पहाड़ियों से जो है इसका उद्गम स्थल है। यहाँ लिख देता हूँ मैं, है ना, पहले कवर नहीं किया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना, लेकिन अब से जो है उसको प्लीज़ कवर अप कर लेना ताकि अब से नेक्स्ट टाइम ऐसा ना हो। जनापाव की पहाड़ियाँ, विंध्याचल रेंज, अगर जगह पूछे तो महू मध्य प्रदेश में, ठीक है ना। कितने राज्यों से होके बहती है, तो सर 3 राज्यों से होके बहती है, बता चुका हूँ। एमपी से बहती है, उसके बाद जाती है वो राजस्थान में, और फिर राजस्थान के बाद वो कहाँ चली जाती है, यूपी में जाके किससे मिल जाती है, आप देख पा रहे हो यूपी में जाके किससे मिल रही है, इस यमुना रिवर से मिल रही है, ठीक है ना। अच्छे से याद कर लेना है इसको, है ना, यमुना रिवर से जो है मिल रही है। कौन सी जगह है ये भी बताई थी मैंने, याद है कौन सी जगह है ये, नाम बताओ जल्दी जगह का।
ये कहाँ जा, कौन सी जगह पे जाके यूपी में इस पे यमुना मिलती है, इसका नाम मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए, यूट्यूब ऐप दोनों पर, है ना, जब तक मैं आगे बताता हूँ। अब बात आती है इसकी सहायक नदियों की कि सर इसकी सहायक नदियाँ जो है कौन कौन सी है। तो इसकी सहायक नदियों की अगर मैं बात करूँ तो इसकी सहायक नदियों में आता है बनास, ठीक है ना, मेज, बनास, मेज, फिर आती है काली सिंधी, काली सिंध, ठीक है ना, काली सिंध के बाद पार्वती, पार्वती के बाद आता है सिप्रा। ये मेजर जो है नदियां है जो कि जुड़ती है। अब मुझे कैसे याद है कि मैं कैसे लिख पा रहा हूँ, क्योंकि मेरे को ट्रिक याद है और ट्रिक मैं आप लोगों को पहले से ही बता चुका हूँ, वापस बता देता हूँ। चंपा ने सिप्रा और पार्वती, चंपा ने सिप्रा और पार्वती के साथ मिलकर काली मेज बनाई, ठीक है ना। दिखाई दे रहा है ना, कुछ पार्ट कट तो नहीं हो रहा है आपका, ठीक है। चंपा ने सिप्रा के साथ मिलकर पार्वती और सिप्रा और पार्वती के साथ मिलकर काली मेज बनाई। तो चलिए, चंपा से क्या, चंबल रिवर, ताकि पता रहे हम बात किसकी कर रहे हैं, चंबल की। सिप्रा से डायरेक्ट आ गया सिप्रा, पार्वती से डायरेक्ट आ गया पार्वती, के साथ का कोई मीनिंग नहीं है यहाँ पर, मिलकर काली से बन गया क्या, काली सिंधी। मेज से डायरेक्ट मेज, और बी से क्या बन गया यहाँ पे आपका बनास, बनाई से क्या बन गया आपका यहाँ पे बनास। बस याद करा चुका हूँ, फिर बचता क्या है इसके अंदर, कुछ भी नहीं है ना। पूरे गए मैं जो क्वेश्चन पूछा था सिर्फ एक पर्सन ने आंसर किया है, सहदेव जी ने पंचनदा। बाकी क्या थे, सो रहे थे क्या आप सभी लोग क्लास में, या बस थोड़ा सा देखा और चले गए, वापस पढ़ नहीं रहे हो क्या? इतने लोग हमारे साथ कंटिन्यूसली टाइम पे टाइम जुड़ते हैं और इवन एंड तक जुड़े रहते हैं, एटलीस्ट वो तो आंसर करो। अरे फैक्ट याद करवा रहा हूँ ना मैं आपको, ये थोड़ी कह रहा हूँ फैक्ट याद कर लेना जाओ, फैक्ट याद करवा रहा हूँ। Jagriti ji very good morning. इसमें एक पार्ट और आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, वो है डैम्स का, है ना, बांधों का। तो बांधों का नाम मैं आपको यहाँ बता देता हूँ, गांधी सागर बांध, है ना, गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर, राणा प्रताप सागर और कोटा बैराज। ये तीन जो है बांध जो है ये किस पे बने हुए हैं, चंबल रिवर पे बने हुए हैं। और ये चीज़ मैं रिपीट कर रहा हूँ, पहले से बता चुका हूँ, प्लीज़ कवर कर लो, आप ही लोगों के लिए फ़ायदा है, ठीक है ना, नहीं तो फिर आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा समस्या हो जाएगी एग्जाम के अंदर, ठीक है ना जी। बिल्कुल सना जी, ना चंपा ने सिप्रा और पार्वती के साथ काली मेज बनाई, बिल्कुल अच्छे से पढ़ लो, है ना। मैं आपको फैक्ट याद करवा रहा हूँ तो प्लीज़ आप फैक्ट याद करिए ताकि आप उसका आंसर दे सकें। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप दे पाते हैं या नहीं पाते। ये सब मैंने लिख दिया है हिंदी इंग्लिश में, माइंड मैप्स भी है अवेलेबल इसके अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which city Aishbagh stadium is situated? Aishbagh stadium जो है किस शहर में है? देखो ये मैंने जब कैप्टन रूप सिंह वाला पार्ट बताया था ना, तब मैं इसको भी कवर करा दिया था। सोचो वो ट्रिक्स कितनी इंपॉर्टेंट है।
आप अपना 50% पेपर उठा के देखो प्रीवियस ईयर का, जितना अब तक पढ़ा है ना उसका आंसर कर सकते हो आप लोग अब, क्योंकि क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। इसीलिए तो मैंने ट्रिक बनाई है ताकि एक साथ मल्टीपल क्वेश्चन आपके तैयार हो जाए। पूछेगा क्या इसके बाहर जाके, नया स्टेडियम थोड़ी बनाएगा वो। बताओ फटाफट, इंदौर, ग्वालियर, भोपाल, जबलपुर, जल्दी जल्दी आंसर करें। तो शेयर करोगे ज़्यादा लोगों को ताकि पता चलेगा उनको, और एंड तक जुड़े रहो ताकि आपके जो है सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। जी जी बिल्कुल आंसर आ रहा है। हाँ, ऐसे मजा आता है ना जब सभी के सभी के आंसर एक ही जैसे होते हैं, क्योंकि कंटिन्यूस जुड़े हो आप लोग मेरे साथ। बिल्कुल भोपाल, जब मैं आपको याद करा रहा हूँ तो आपको याद होना चाहिए, पहले याद नहीं था तो कोई फर्क नहीं पड़ता। सेकंड क्वेश्चन का आंसर बेतवा, अभी बताया ना नूरी जी, बेतवा, ठीक है ना। सेकंड क्वेश्चन का आंसर बेतवा था, ठीक है। सभी का आंसर अब सी आ रहा है, चलो बिल्कुल अच्छी। वापस से रिपीट करा देता हूँ जिसको नहीं याद है तो मध्य प्रदेश के सारे के सारे जो है आपके स्टेडियम याद करवा रहा हूँ। ये लिस्ट है मध्य प्रदेश की स्टेडियम्स की, और पहले भी बता चुका हूँ मैं आपको कि जहाँ कभी भी मैंने यहाँ पे डबल एकदम डार्क मार्क किया, मतलब ये क्या है, इंटरनेशनल स्टेडियम से, ठीक है। चलिए इसको याद कर लेते हैं कि भोपाल में कौन कौन से हैं। एस ने टोपी लगाकर साईं बाबा से प्रार्थना की तो उसके घर बरकत हो गई। फिर से रिपीट करा रहा हूं मैं, है ना। चलिए ठीक है ना। एस ने टोपी लगाकर साईं बाबा से प्रार्थना की तो उसके घर में बरकत हो गई। तो एस से आपके क्या बन जाएगा, डायरेक्ट एस बाग, याद हो जाएगा ना। टोपी से तात्या टोपे स्टेडियम, साई से आपका जो है स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का क्षेत्रीय कार्यालय है ना, जिस साई जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को, ठीक है ना, इसका क्षेत्रीय कार्यालय है भोपाल में। बाबा से क्या हो गया, बाबे अली स्टेडियम, और बरकत से क्या हो गया, बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी जो स्टेडियम है जो कि अभी सिर्फ प्रस्तावित है। तो इस तरह से याद कर सकते हो ना। भोपाल के, भोपाल में 5 ही तो मेन स्टेडियम है जिसपे क्वेश्चन आ सकते हैं, वो मैंने याद करा दिया आपको, बस आपको याद होना चाहिए। अगर बात करूँ इंदौर की, तो इंदौर में 3 स्टेडियम मेजर है हमारे, होलकर स्टेडियम, नेहरू स्टेडियम जो कि इंटरनेशनल स्टेडियम है, उसके बाद जो है अभय जो है खेल प्रसाल है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको कैसे याद करना है, अभी ने होल किया, सॉरी नेहरू ने होल किया अभी, तो बस नेहरू से क्या बन गया आपका नेहरू स्टेडियम, होल से क्या बन गया होलकर स्टेडियम, और अभी से क्या बन गया अभय खेल प्रसाल, है ना। इसके बारे में मैंने बताया आपको कि इसका ओरिजिनल नाम क्या था पहले, कोई बताएगा मुझे इसका ओरिजिनल नाम क्या था? मैं बता चुका हूँ, फटाफट से बताओ इसका ओरिजिनल नाम क्या था, जल्दी जल्दी बताओ आंसर। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको रिपीट करके बता रहा हूँ आपको कहाँ था, ठीक है। अब क्लियर हो गया होगा नूरी जी, जल्दी बताओ इसका नाम क्या था ओरिजिनल होलकर स्टेडियम का, मैं याद करा चुका हूँ, बताया मैंने प्रीवियस क्लास के अंदर, याद करो मैंने हिंट दिया था कि नाम सुनते ही हम ग्वालियर पहुंच जाते हैं।
नहीं पता, कोई बात नहीं। अहिल्याबाई नहीं, नहीं अहिल्याबाई नहीं, उषा राजे स्टेडियम बताया था ना, भूल गए है ना। उषा राजे से जो आपको फिर वो जो है राजघराना याद आ जाएगा आपका ग्वालियर का, ठीक है ना। तो मैंने आपको हिंट दिया था कि कंफ्यूज मत होना, वो इंदौर की बात की जा रही है। तो होलकर स्टेडियम का नाम जो है पहले उषा राजे स्टेडियम था, फिर इसका नाम चेंज कर दिया गया था। और कैप्टन रूम सिंह स्टेडियम तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, इस पर क्वेश्चन आया था तब मैंने आपको ये ट्रिक बताई थी, जो कि कहाँ है, ग्वालियर में क्रिकेट से संबंधित है। और इसके बाद जबलपुर के दो बच जाते हैं, पंडित रविशंकर शुक्ला और रानीताल, और ये एक ही है रीवा के अंदर ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम, ठीक है ना। नहीं सॉरी सॉरी का कोई दिक्कत नहीं है आपको, सॉरी कहना का कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। आप बस पढ़िए, ठीक है ना। पढ़ोगे तो अच्छे से आंसर कर पाओगे, ठीक है ना। आपका एग्जाम्स में सेलेक्ट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है ना। इसीलिए मैं आपको जो है ट्रिक्स याद कराता हूँ ताकि आप ज़्यादा मैक्सिमम टू मैक्सिमम नंबर जो है क्वेश्चन सही करके आओ, है ना। सोचो भी नहीं कि सर मैं फैक्ट ऐसे याद करूँगी, फैक्ट याद कराने के लिए मैं हूँ ना आपके पास ना। क्वेश्चन आएगा जब आपका, है ना, इसके अंदर वो क्या कहते हैं नेशनल पार्क्स का, वो भी याद करा चुका हूँ मैं आपको, मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क। नेशनल हाईवे आएगा ना तो नेशनल हाईवे भी याद करवा दूंगा, कुछ तो मैं याद करवा चुका हूँ। तो एक बार जाके उसको देखो तो सही, पूरा एंड तक जुड़े रहो। चलिए इसको भी देखते हैं कितना याद है आपको। उसी से जुड़ा हुआ प्रश्न फिर आ गया आपके पास, पहले हम बता चुके हैं आपको। Who among the following has not been the acting governor of Madhya Pradesh? पहले गवर्नर से बेसिकली क्वेश्चन आया था, अब मैं एक्टिंग गवर्नर पे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, है ना। मैंने सभी याद करा दी थी। निम्न में से कौन सा जो है मध्य प्रदेश का कार्यवाहक राज्यपाल नहीं है, जल्दी बताओ। न्यायमूर्ति ND Ojha, PV Dixit, GD Dixit और GP Singh, ये याद करवा दी थे मैंने आपको। आंसर जल्दी जल्दी आंसर दो फटाफट से, जल्दी जल्दी आंसर, सबके सेम आंसर होना चाहिए, नहीं तो ये पेन फेंक के मारूंगा मैं, याद रख लेना, समझ लेना ये पेन सिर पे आ गया अगर गलत आंसर आया तो। पढ़ते नहीं हो। ठीक है ठीक है, आंसर आ रहे हैं। रोहित जी, कन्हैया जी, सहदेव जी, कुंदन जी, राजेंद्र जी, अरविंद जी बता रहे हैं सी। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आंसर इसका राइट होगा सी। क्या आंसर राइट होगा? सी, ठीक है ना। अच्छे से याद कर लो, बता चुका हूँ मैं तो ये चीज़ आपको कि कैसे मध्य प्रदेश के गवर्नर्स याद करने हैं, राज्यपाल याद करना है। फिर बता देता हूँ, जो नए हैं उनके लिए बता देता हूँ, जो पुरानों का आंसर गलत हो रहा है वो भी बता देता हूँ, ठीक है ना। कहानी सुन लो वापस से एक बार। सीतारमन हरि के पास रेड दीक्षा रेड लेने गए। क्या हुआ? सीतारमन हरि के पास रेड दीक्षा रेड लेने गए। तो इसमें क्या होता है देखो, सीतारमन से आपको पहला याद हो जाता है श्री भोगराजू पितब्बी सीतारमैया, ठीक है ना, पहले जो गवर्नर थे वो याद हो जाएगा। फिर हरि से आपको याद हो जाएगा हरिनायक पट्टासर, समझ में आ रही है ना। फिर आपका जो है रेड से क्या याद हो जाएगा, श्री कस्याम्बली चेंगोलारो रेड्डी, ये भले याद मत करो, कस्याम्बली रेड्डी से तो याद हो जाएगा ना, या फिर खाली रेड्डी याद कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, मिस्टर रेड्डी है ना, तो क्योंकि एक ही पर्सन ऐसा आया है, क्योंकि जो सेकंड रेड्डी है ये तो वही है जो ऊपर थे, तो नाम अगर साउथ इंडियन का आपको थोड़ा सा अजीब लगता है तो रेड्डी से याद कर लो कि भाई सर याद नहीं होगा, थोड़ा सा अजीब नाम है, ये सीतारमैया से याद कर लो, है ना। फिर आता है दीक्षा, दीक्षा से क्या बन जाएगा, पीवी दीक्षित, है ना, एक्टिंग गवर्नर रह चुके हैं ऑप्शन में, वो ऑप्शन ही कट हो जाएगा आपका। उसके बाद आपका फिर देखो रेड दीक्षा, रेड लेने के बाद क्या आता है, तो जब हम वहां पे गए रेड दीक्षा रेड लेने, तो देखा कि सत्य वांचू नाच करके एक डांस है ना, डांस के अलग अलग फॉर्म होता है ना, जैसे भरतनाट्यम है ना, जैसे कि कथक होता है, वैसे ही क्या है एक डांस है सत्यवांचू। तो सत्यवांचू नाच करके दया सिंह दया सिंह दया चांड ओझा चांड जो है सरल डांस कर रहे थे ना, एक फॉर्म है ना वांचू नाच का, उसको जो है दया सिंह दया सिंह दया चांड और ओझा चांड जो है वो कर रहे थे। तो इससे याद हो जाता है। देखो सत्य से क्या याद हो जाएगा, सत्यनारायण सिन्हा, ठीक है ना। वांचू से क्या याद हो जाएगा, निरंजन नाथ वांचू। नाथ से आपका क्या याद हो जाएगा, मुथाना पुंचा, है ना, मिस्टर मुंचा। तो आप इस तरह से भी याद कर सकते हो। फिर दया सिंह की बात करें अगर हम, तो ये देखो दया से क्या हो जाएगा, दयाल शर्मा, भगवत दयाल शर्मा, और सिंह से क्या बन जाएगा, जेपी सिंह। और दूसरा जो सिंह है उसमें भी जीपी सिंह ही आ रहे हैं, तो उसमें डबल में कंफ्यूज होने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। वापस से दया से क्या आ गए, भगवत दयाल शर्मा, 3 बार आ गए। ये भी बताया था मैंने कि सबसे ज्यादा बार जो है मध्य प्रदेश के जो है गवर्नर कौन बने, है ना, भगवत दयाल शर्मा बने, ये भी बता चुका हूँ मैं आपको। उसके बाद क्या है, ओझा चांड। तो ओझा से आपका क्या है, पहले आपका ये पार्ट यहाँ पे कवर हो जाएगा, चंडी, है ना, चांदी बोल सकते हैं, चांडी जी, KM Chandy जी। और उसके बाद ND ओझा, ये याद हो जाएगा, एक्टिंग भी लिख रखा है साथ में, तो कंफ्यूजन भी नहीं होना चाहिए। KM Chandy फिर आ जाते हैं। और उसके बाद सरल से क्या याद हो जाएगा, सरला ग्रेवाल, जो कि मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री थी, ये भी मैं आपको याद करा चुका हूँ। सवाल यही तो था हमारे जो पहले जब याद किया था कि पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी, सरला ग्रेवाल थी, और उसको मैंने याद करा दिया था आपको। और लास्ट आपका जो बच जाता है, फिर उसके बाद क्या हो गया कि जब वहां गए तो उन्होंने देखा कि महमूद अली सफ़ी कुरैशी के भाई वीर के पास गए हैं, और वहां पे जो है रामकृष्ण बलराम रामेश्वर राम नरेश कोहली आनंद से क्या कर रहे हैं, टंडन कर रहे हैं। तो इसमें आपको याद हो जाएगा कि भाई महमूद अली से डायरेक्ट नाम हो गया आपका कुंवर महमूद अली खान। सफ़ी कुरैशी से आपको डायरेक्ट नाम याद हो गया सफ़ी कुरैशी। भाई वीर से भाई महावीर याद हो जाएगा। फिर राम से आपको याद आ जाएगा राम प्रकाश गुप्ता। कृष्ण से याद आएगा कृष्ण मोहन सेठ जो कि एक्टिंग गवर्नर थे। बलराम से डायरेक्ट बलराम जाखड़। राम नरेश से आपको राम नरेश ठाकुर, है ना। फिर रामेश्वर से और राम नरेश से आपको जो है राम नरेश यादव याद हो जाएगा। कोहली से जो है ओम प्रकाश कोहली, आनंद से जो आनंदीबेन पटेल, और फिर टंडन से श्री लालजी टंडन। और एट प्रेजेंट कौन है? वापस आनंदीबेन पटेल ही है। तो वर्तमान का तो याद करने का कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है राज्यपाल को, वो तो याद ही होता है हमें। बाकी जो बच गए सीरियल वाइज मैंने याद करा दिए। तो अगर आपसे एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछ ले कि बताओ 18वां कौन है, तो इससे जो हमारी ट्रिक है, छोटी सी कहानी जो है, इससे आपको याद हो जाएगा। तो फिर इसमें क्या बड़ी बात थी, ऐसा कुछ भी तो नहीं है जिससे आपका आंसर गलत हो सकते हैं ना भाई। राज्यपाल याद करा दिया, मुख्यमंत्री का सवाल आना तो मुख्यमंत्री याद करा दूंगा, ठीक है ना। इसके अलावा कई सारी चीज़ें याद करा रखी है मैंने आपको, तो बस सब याद होना चाहिए ना, गलत आंसर नहीं आना चाहिए, ठीक है ना। चलिए फिर फटाफट से नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं, अगर क्लियर हो गया हो तो। ये भी मैं बता चुका हूँ, इससे रिलेटेड कुछ और फैक्ट मैं आपको बताऊंगा। ओलंपिक हम डिस्कस कर चुके हैं, अगर किसी ने ओलंपिक के वो पार्ट को नहीं पढ़ा प्लीज़ प्रीवियस वाले पार्ट से देख लो, है ना। ओलंपिक को हम कवर अप कर चुके हैं, लेकिन अभी मैं आपको जो है लेटेस्ट एग्जाम में क्वेश्चन आने लायक फैक्ट्स है वो बताऊंगा। Which Indian player has won the gold medal in Olympics? किस भारतीय खिलाड़ी ने जो है ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था? गगन नारंग, राजवर्धन सिंह राठौड़, अभिनव बिंद्रा और सुशील कुमार। इसका आंसर तो सभी सही देंगे, मुझे पूरा उम्मीद है, क्योंकि एक इकलौता पर्सन ही है जो गोल्ड लेके आया है इंडिविजुअल कैटेगरी के अंदर। इसका तो आंसर गलत कर ही नहीं सकते। जी जी बिल्कुल, सबका आंसर आना शुरू हो गया है। अभिनव बिंद्रा सी इसका जो है राइट आंसर है। तो अच्छा लगा कि आप लोग पढ़ते भी हैं और थोड़ी सी जो आप मेहनत में कमी रख रहे हैं उसको प्लीज़ कवर करो, ठीक है ना, क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, तो प्लीज़ आप भी वापस उसको कवर कर लिया कीजिए, ताकि मुझे भी अच्छा लगेगा हाँ मेरी ट्रिक्स आपके लिए हेल्प कर रही है, आपको समझ में आ रहा है। पढ़ोगे नहीं तो फिर ट्रिक हेल्प कैसे करेगी। चलिए बात कर लेते हैं थोड़ी सी अभिनव बिंद्रा के बारे में। आपको पता होगा अभिनव बिंद्रा जो है वो पहले पर्सन है जो कि व्यक्तिगत कैटेगरी में गोल्ड लेके आए थे, ठीक है ना, स्वर्ण पदक लेके आए थे व्यक्तिगत इंडिविजुअल कैटेगरी के अंदर। और वो जो साल था वो कौन सा था, 2008 का था। और अगर पूछा जाए कि 2008 का ओलंपिक्स कहाँ हुए थे, तो आप बताएंगे सर ओलंपिक्स जो है 2008 के बीजिंग में, यानी कि चाइना में हुए थे, ठीक है ना, बीजिंग जो है चाइना में हुए थे। और अगर ये पूछ लिया जाए कि अभिनव बिंद्रा जो है पर्टिकुलरली किस फील्ड से जुड़े हुए हैं, किस फील्ड में जीता था, तो बताइए फटाफट से किस फील्ड से जीता था उन्होंने, कौन सी फील्ड से जुड़े हुए, कौन से खेल से जुड़े हुए अभिनव बिंद्रा, जल्दी बताइए कौन सी फील्ड में उनको जो है ये स्वर्ण पदक मिला था, जल्दी बता दीजिए फटाफट से, जल्दी जल्दी फटाफट से। 2008 में मिला था, बता दिया। 2008 का कहाँ हुआ था ये भी बता दिया था मैंने, ठीक है ना। गोल्ड मिला था ये भी बता दिया। इकलौता वो पर्सन है जिसको व्यक्तिगत कैटेगरी में गोल्ड मिला है, जी बिल्कुल, निशानेबाजी शूटिंग में, ठीक है ना, स्नूकर नहीं था, शूटिंग था, ठीक है ना, तो याद रखना है। निशानेबाजी शूटिंग में जो है इनको गोल्ड मेडल मिला था और इकलौता पर्सन है जिनको अभी तक जो है गोल्ड मिला है। अब चलिए कुछ और इससे रिलेटेड जो है मेडलिस्ट की बात कर लेते हैं। सबसे पहले जाता है कि आज़ाद भारत में जो है सबसे पहली बार जो है मेडल जीतने वाला पर्सन कौन थे, चाहे मेडल किसी भी फॉर्म में मिला हो, ठीक है ना। आज़ाद भारत में यानी कि हम बात करते हैं 1952 के जो है ओलंपिक्स की, और 1952 का जो ओलंपिक्स था वो कहाँ हुआ था? हेलसिंकी में हुआ था। कहाँ हुआ था? हेलसिंकी में हुआ था। और हेलसिंकी कहाँ है? फिनलैंड में। फिनलैंड की राजधानी है हेलसिंकी, ठीक है ना। तो 1952 का जो आज़ाद भारत का जो पहला हमारा जो है ओलंपिक हुआ था हेलसिंकी में, उसके अंदर आपको नाम याद कर लेना है दादा साहेब, याद नहीं होगा तो याद कर लो, ठीक है ना। और याद है तो सबसे अच्छी बात है कि आप अच्छी प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको तरीका आता है कैसे पढ़ते हैं। दादा साहेब जाधव जो है, जो कि रेसलिंग खेल से बिलोंग करते हैं। किस खेल से? कुश्ती से, रेसलिंग से। किस खेल से बिलोंग करते हैं? कुश्ती से, रेसलिंग से जो है बिलोंग करते हैं। और इन्होंने जो है कौन सा पदक जीता था? ब्रॉन्ज जीता था, नहीं सॉरी, हाँ ब्रॉन्ज जीता था, है ना। कौन सा पदक जीता था? ब्रॉन्ज जीता था, यानी कि क्या कहते हैं हिंदी के अंदर इसको, कांस्य पदक जीता था। तो आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि आज़ाद भारत में सबसे पहले जो है किसे मिला था, तो फिर दादा साहेब जो है जाधव को मिला था। किस खेल से बिलोंग करते हैं? तो रेसलिंग, कुश्ती से बिलोंग करते हैं। और ये पूछ लिया जाए कि 1952 का जो है आपका कहाँ हुआ था ओलंपिक, तो हेलसिंकी फिनलैंड में हुआ था। क्लियर है। अब बात करते हैं लेटेस्ट की बात करते हैं जो हाल ही में हुए हैं। 2016 में लास्ट हुआ था। इसके अंदर भारत को जो है सिर्फ 2 ही मेडल मिले थे, ठीक है ना। एक मेडल जो मिला था वो कांस्य यानी कि ब्रॉन्ज मिला था, और एक जो मेडल आपको मिला था वो क्या मिला था? सिल्वर मिला था, ठीक है ना। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सर ये 2016 का जो है ओलंपिक हुए कहाँ थे, तो आपको आंसर करना है कि सर ये जो ओलंपिक है कहाँ हुए थे? रियो डी जेनेरियो में हुए थे। रियो डी जेनेरियो जो है कहाँ है? ब्राजील के अंदर है। कहाँ हुए थे? ब्राजील के अंदर है, रियो डी जेनेरियो में हुए थे ये दोनों। 2016 का जो है ये कहाँ हुआ था, यहाँ लिख देता हूँ, चलो वहाँ से जो है कंफ्यूजन हो जाए आपको तो ये हो जाता है रियो डी जेनेरियो, ठीक है ना। रियो डी जेनेरियो कहाँ है? ब्राजील के अंदर है। तो ये तो आपका यहाँ से क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद सवाल आता है कि सर ये बताइए कि किससे मिला था, ठीक है ना। ये भी तो पता होना चाहिए ब्रॉन्ज किसने जीता था और सिल्वर किसने जीता था। कोई आइडिया है आपको, याद है कि किसने जीता था? कोई आइडिया बताएंगे मुझे, है ना। सिल्वर और ब्रॉन्ज किसने जीते थे, जल्दी बताओ फटाफट से, जल्दी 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 आंसर चाहिए। सिल्वर किसने जीता था, ब्रॉन्ज किसने जीता था? चलिए, पीवी सिंधु ने जो है सिल्वर जीता था, बैडमिंटन खेल से बिलोंग करती है। कौन से खेल से बिलोंग करती है? बैडमिंटन के खेल से बिलोंग करती है। और ब्रॉन्ज जीतने वाली जो महिला थी वो थी साक्षी मलिक। दोनों महिलाओं ने जो है हमें ये गोल्ड जिताया था। और साक्षी मलिक जो है किससे है? रेसलिंग से है, कुश्ती से है, ठीक है ना। तो ये आपको जो है अच्छे से याद हो जाना चाहिए कि किस तरह से जो है ये खेल किससे संबंधित है और कहाँ हुए थे और किसने जीता था, ये 2016 की बात हो रही है। तो एटलीस्ट आपको प्रेजेंट तो याद होना ही होना चाहिए, है ना। और फर्स्ट का मैं आपको आइडिया दे चुका हूँ, है ना। इससे रिलेटेड और भी फैक्ट मैं पहले बता चुका हूँ, ओलंपिक कब स्टार्ट हुआ था, भारत में कब, है ना, भारत का क्या प्रदर्शन रहा है, वो सब बता चुका हूँ मैं आपको। वो प्लीज़ उससे कवर अप कर लेना। और भी ओलंपिक के क्वेश्चन आएंगे तो मैं और भी फैक्ट आपको बता दूंगा, ठीक है ना। तो ये आपको अच्छे से याद हो जाना चाहिए। चलिए, और कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था आप लोगों को, मुझे जितना उम्मीद है कि आप लोगों ने उसका आंसर मुझे अभी तक किया नहीं है। मैंने कहा था कल मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, लेकिन अभी तक आप लोगों ने किसी ने भी जो है मुझे आंसर नहीं किया। मैंने पूछा था कौन से वो जैन जो है तीर्थंकर थे जिनको स्त्री और पुरुष जो है दोनों ही है ना फॉर्म में पूजा जाता है। उसका आंसर आप लोगों ने मुझे नहीं दिया है। फटाफट से आंसर कर दो, ठीक है ना। और Gradeup के साथ बने रहो, क्योंकि Gradeup आपको जो है, चाहे आप किसी भी स्टेट पीएससी की तैयारी कर रहे हो, यूपीपीएससी हो, आरओ एआरओ हो, बीपीपीएससी हो, सीडीपीओ का एग्जाम हो, हरियाणा पीएससी, झारखंड पीएससी, उन सभी mppsc और एनसीईआरटी, चाहे कोई भी कोर्स हो, उसमें आपको लाइव सेशन के साथ पीडीएफ मिलती है और मॉक टेस्ट और सेशनल टेस्ट भी मिलते हैं आपको, और प्रैक्टिस क्वेश्चन भी आपको मिलता है, ठीक है ना। और आपको जो है बेनिफिट्स की फॉर्म में आपको पता है कि आपको वेल स्ट्रक्चर प्लान मिलता है, एक्सपर्ट फैकल्टी से आप पढ़ते हैं जो अपनी अपनी फील्ड में एकदम एक्सपर्ट है, वो आपको अच्छे से चीज़ें याद करवाते हैं। और अगर आपको किसी तरह की कोर्स से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो इस नंबर पे आप जो है पता कर सकते हैं। आंसर नहीं आया अभी तक जो मैंने आपसे पूछा था, मैं ना जो क्वेश्चन पूछा था कि कौन सा वो पर्टिकुलर जैन तीर्थंकर है ना, वो कौन से जैन तीर्थंकर है जिन्हें जो है स्त्री और पुरुष दोनों फॉर्म में पूजा जाता था, इसका आंसर किसी ने नहीं किया मेरे को अभी तक, ठीक है ना। फटाफट से आंसर कर दीजिए, ठीक है ना। और ये हमारे एक्सपर्ट फैकल्टीज़ है जिससे आप बिल्कुल पढ़ ही रहे होंगे। एट प्रेजेंट हमारा ये टेलीग्राम चैनल है, ठीक है ना, जिस पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। और हमारी जो क्लास होती है वो संडे टू थर्सडे होती है, संडे टू थर्सडे, है ना, रविवार से लेकर गुरुवार तक जो हमारी क्लास होती है रोज़ सुबह 10 बजे। तो प्लीज़ टाइम से टाइम जुड़े रहे। कन्हैया जी आंसर नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं है, लेकिन प्लीज़ थोड़ा सा जो है डिसिप्लिन रखेंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है ना। मेरा कुछ भी नहीं जो है अफेक्ट करेगा, आप ही को नुकसान होगा। मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, किसी बुक में नहीं मिलेगा। अगर हाँ आप लोग पोस्ट ग्रेजुएट है ना तो आपने जरूर पढ़ रखा होगा, लेकिन ग्रेजुएट है तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर नहीं मिलेगा, कोई बुक नहीं बताती, ठीक है ना। और सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक और कर बिल्कुल और लाइक शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में, और कमेंट प्लीज़ करिएगा, है ना, ताकि मुझे पता लगे कि किस तरह का आपका सेशन लगा। और सब्सक्राइब करना मत भूलना ताकि टाइमली नोटिफिकेशन मिले। चलिए सभी का आंसर आ रहा है, बट सभी पार्श्वनाथ और महावीर बता रहे हैं। चलिए कोई बात नहीं, याद कर लो, मैं लिखा रहा हूँ, है ना। मल्लीनाथ वो तीर्थंकर थे जिन्हें जो है स्त्री और पुरुष दोनों ही फॉर्म में पूजा जाता था, है ना। मल्लीनाथ जो थे वो तीर्थंकर थे जिन्हें स्त्री और पुरुष दोनों ही फॉर्म में पूजा जाता था। याद कर लेना इसको, ये चीज़ आपको कहीं नहीं मिलेगी, ठीक है ना। तो मुझे उम्मीद है आपको सेशन जो है बिल्कुल पसंद आया होगा। All the best for your examination, और प्लीज़ पढ़ते रहो, जितना मैं करा रहा हूँ वो सब कवर अप करो। आपके पेपर का 50% पार्ट जो है उन ट्रिक्स और माइंड मैप से कवर अप होता है। जैसा कि आपने देखा है कि जो मैंने 2019 के पेपर में पढ़ाया था वो किस तरह से 2018 में घूम के आपको आ रहा है, तो वापस पेपर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती, ट्रिक से आप उसके आंसर कर सकते हो। तो जुड़े रहिए हमारे साथ इसी तरह से, ठीक है ना। All the best for examination. Gradeup सही प्रेप है तो लाइफ सेट है, यही हमारा मोटो है और यही हम चाहते हैं कि आपकी जो है सही प्रिपरेशन हो ताकि आपकी भी लाइफ जो है सेट हो जाए। मिलते हैं आपसे कुछ ही वक्त में नेक्स्ट मंडे को। उम्मीद है आप लोगों को जो है सेशन जो है बिल्कुल पसंद आ रहा होगा और आपको जो है किसी तरह की समस्या नहीं आ रही होगी इसकी चीज़ के अंदर। तो बने रहिए इसी तरह Gradeup के साथ।